נawsome. πα्लए बात कीजिडा स्देट की ये न चैने डाज बात करते हैं", हम लोग को चैने बलाग कीैसे यूज़ करना चाहिए सइच केुए सबसे पहली बात को है जब भी हम चैने बलाग को यूज़ करें मेक से और हम लोग चैन ब्लाग का 3rd party certificate लिया है उसके बाद चैन ब्लाग के साथ हम लोग को large sling यूज़ करना पड़ता है और दिसापेल तो उसका भी हम लोग को 3rd party certificate है कि नहींचे वो भी सब कुछ चेक कर लेना है और साथ में बेल्ट का काई पाइपासीटी भी देख लेना है जैसे की बेल्द में आपको मालूमें सभी बेल्दों में ऐसा करके एक इस्टीकल लगा रहता है और चैन ब्लाक को हम किस तरह से यूज कर सकते हैं पहला अप्शन है किसी भी इस्टेस्नरी अबजेक्ट के साथ में जिसमें हम चैन ब्ल कारेउरी इसके इसका भी सार्टिफिकेट है ठर्ट पार्च इस्पेक्टरम चैन ब्लक को कभी भी यूज करने के टाइम इसको हमेशा वर्क को सब्सक्राइब केसे लिए, अधर वर अगर को विख कुई है, और जैने को कैसे हो सकता है मैंने ख़ल को सब्सक्राइब शब्सक्राइब शब्सक्राइब धूर्ड amaak कRA जैंड ब्लाक को हिसी है लोकुन से नहीं, चैन दिद्री करने के बाद ही चैन ब्लाक को सब्सक्राइब करने हैं और चैन ब्लाक, जहां पर भी आप इस्तिमाल करें हैं, वहां पर मंत्ली, कलर पोड और अस्पेक्शन होना बहुत जरु है जैसे कि आप देख रहे हैं यह हमारा monthly color code inspection इसकी सा है, यह monthly color code है, यह सब monthly हम लोग को inspect करना है, लेकिन हर इस्तिमाल से पहले हैं, जब भी आप कही पर भी use कर रहे हैं chain block को, एक बार जरूर से जरूर चेक कर लें, उसका condition अच्छा है कि नहीं है, इस प्रतार से अगर आप check कर कोई भी chain block को use करते हैं, तो इस्ति प्रूर से आप स्रचित तरीके से काम कर पाएंगे, तो दोस्तों, आप चैन प्लाग safety के बारे में इतना ही, आशा करते हैं, आपको वीडियो पसंद आयेगा, अगर वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को like कीजिए, दोस्तों के साथ में share कीजिए, और हमारे चैनल पर ऐसे ही वीडियो देखने के लिए, हमारे चैनल को subscribe करके, bell button को click करके रखिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें, आपको immediately notification मिल जाए, thanks for watching, thank you.